अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Kofta Curry बनाने की रेसिपी। देखकर आपको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं हो रहा होगा ना कि ये जो कोफ्ते बने हैं ये वेजिटेरियन हैं, यानी कि ये बने हैं soyabean से। टेस्ट लाजवाब है, बनते बहुत आसानी से हैं और रिजल्ट्स आउटस्टैंडिंग होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए हैं 3 cup soyabean. यहाँ पर मैंने इनको भिगो कर रखा हुआ है। मैंने उनको बिल्कुल उबलते हुए पानी में डुबो कर रख दिया था 20 से 25 मिनट के लिए। मैं आपको दिखा देती हूँ ये किस तरह के होते हैं। ये देखें, ये भीगने से पहले इस तरह के होते हैं, एकदम हार्ड से होते हैं, लेकिन जब हम इनको पानी के अंदर भिगो देते हैं तो ये इस तरह से स्पंजी हो जाते हैं। ये देखें। तो अभी हमें जो सबसे पहला काम करना है, हमें इनमें से पानी बिल्कुल निचोड़ लेना है। तो हम इस तरह से हाथों में उठाएंगे, मुट्ठी से अच्छी तरह से दबाकर इसके अंदर से सारा पानी निकाल देंगे। जितना पानी आप हाथों से निकाल सकते हैं उतना निकाल लीजिएगा। यह स्टेप बहुत ज़रूरी है। अगर आपने पानी ठीक से नहीं निकाला है तो फिर आपको परेशानी हो जाएगी, यानी कि आपके आपके जो कोफ्ते बनेंगे वो गीले गीले से हो जाएंगे। तो आप अच्छी तरह से इनको निचोड़ लीजिएगा, उसके बाद ही आगे के स्टेप की तरफ चलिएगा। तो यहाँ पर soyabean के अंदर से मैंने पानी अच्छी तरह से निचोड़ दिया है। अब हम एक फूड प्रोसेसर ले लेंगे या फिर मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें हम soyabean ट्रांसफ़र कर देंगे। और अब हमें इसमें डालनी है एक मीडियम साइज़ की प्याज और हरे धनिए के पत्ते डालेंगे और साथ में हरी मिर्चें डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। मैं 3-4 यूज़ कर रही हूँ। अब हम कुछ मसाले डालेंगे इसमें। 2 टीस्पून नमक डाल देंगे या फिर टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, और 1 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर डालेंगे या फिर टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर, 1 टीस्पून garam masala का पाउडर, 1 टीस्पून भर के भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और इसी के साथ डालेंगे इसमें 2 लार्ज आलू जिनका वेट है 200 ग्राम। ये उबले हुए आलू हैं, इससे बाइंडिंग आएगी इसमें आलू डालने से। और 4 टेबल स्पून डालेंगे भुना हुआ बेसन। इसी के साथ हमें इसमें डालना है 1 टीस्पून भर के लहसुन का पेस्ट और 2 टीस्पून डाल देंगे अदरक का पेस्ट। और अब हमें कर लेना है इसको ग्राइंड। तो अभी मैंने इसको कुछ ज़्यादा ही भर दिया है, इसलिए मैं इसको 2 हिस्सों में डिवाइड करके ग्राइंड करूंगी। आपको दिखाने के लिए मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स अभी एक साथ इसमें डाल दिए थे। तो हम इसको एकदम स्मूथ हो जाने तक ग्राइंड कर लेंगे, एकदम इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। इस पॉइंट पर आप इसका नमक और मिर्च टेस्ट कर सकते हैं। आपको कुछ भी कम लगता है तो अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम हाथों पर थोड़ा सा तेल अप्लाई कर लेंगे और इसमें से छोटे छोटे से पोर्शंस लेंगे और इसके कोफ्ते बना लेंगे। कोफ्ते का साइज़ आप अपने हिसाब से भी छोटा या बड़ा रख सकते हैं। जिस तरह के कोफ्ते आप बनाना चाहते हैं उस तरह का साइज़ आप रख सकते हैं।
इस तरह से। अब हम लेंगे मैदा और इसको मैदे में कोट करते जाएंगे और साइड में रखते जाएंगे। मैदे में कोट करना ज़रूरी है जिससे कि फ्राई करते टाइम ये खुलते नहीं हैं। अब हम मीडियम फ्लेम पर तेल को गरम करेंगे। तेल को प्रॉपर गरम करेगा, अगर तेल ठीक से गरम नहीं करेंगे तो फिर आपके कोफ्ते तेल में घुल सकते हैं। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा इसमें आप कोफ्तों को डाल लीजिएगा और इस तरह से घुमा घुमा कर फ्राई कर लीजिएगा। जब तक ये अच्छी तरह से गोल्डन नहीं हो जाते हैं तब तक इनको 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे इस तरह। बस इसी तरह से हमें सभी कोफ्तों को फ्राई करके निकाल लेना है। अब हमें ग्रेवी बनाने के लिए चाहिए है 1 टेबल स्पून अदरक, 1 टेबल स्पून लहसुन, 1 टीस्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्च और 1 टीस्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से नमक, 1 टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और 2 टीस्पून धनिया का पाउडर। और इसी के साथ इसमें जाएगा 1 टीस्पून गरम मसाले का पाउडर और थोड़ा सा पानी डालकर इसको घोल लेंगे और एक साइड में रख देंगे। थोड़े से गरम मसाले, 1 तेज़पत्ता, 8-10 काली मिर्च, 1 बड़ी इलायची, 4-5 लौंग, 1-1.5 इंच का दालचीनी का टुकड़ा और 4-5 छोटी इलायची। अब हम इसकी ग्रेवी पकाना शुरू करते हैं। एक पैन में हाफ कप तेल ले लेंगे। मैंने वही तेल ले लिया है जिसमें मैंने कोफ्ते फ्राई करे थे, उसी में से मैंने थोड़ा सा तेल लिया है। और अब हम डाल देंगे इसमें साबुत गरम मसाले। हल्का सा इनको सौटे कर लेंगे जिससे कि इनकी खुशबू तेल में रिलीज़ हो जाएगी। और अब हम डाल देंगे इसमें 2 मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को मैंने चॉपर में कट करा है, आप चाहें तो बारीक ऑमलेट कट इनको काट कर इस्तेमाल कर सकते हैं और इनको फ्राई कर लेंगे। प्याज को हमें गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेना है। प्याज को अच्छी तरह से पका लीजिएगा वरना फिर प्याज की मिठास जाती नहीं है। और अब हमने जो मसाला तैयार करके रखा हुआ है वो हमें इसमें डाल देना है। और मैं इसमें हल्दी डालना भूल गई थी, हाफ टी स्पून हल्दी भी डाल देंगे और इसको भून लेंगे 4 से 5 मिनट के लिए। जब तक जो मसालों की कच्ची स्मेल है वो रिमूव नहीं हो जाती तब तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। जब हमारे मसाले अच्छी तरह भुन जाएंगे हम इसमें 3 मीडियम साइज़ के टमाटरों का पेस्ट डाल देंगे। टमाटरों को मिक्सी में डालकर सिंपल सा पेस्ट बना लीजिएगा और इसको भून लेंगे फिर से। तो यहाँ पर टमाटरों के साथ मैंने ग्रेवी को अच्छी तरह से भून लिया है। अब हमें थोड़ा सा इसको रिच फ्लेवर देने के लिए इसमें मैं 15 से 16 टूटे हुए काजू का पेस्ट डाल रही हूँ। अगर आपके पास टूटे काजू नहीं है तो फिर आप बादाम भी यूज़ कर सकते हैं। इससे ग्रेवी में एक रिचनेस आ जाती है, लेकिन अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो फिर आप स्किप कर सकते हैं, मत डालिएगा ये पेस्ट। और ये मैंने 4 टेबल स्पून दूध के ऊपर जमी हुई मलाई इसमें डाली है और हम इसको 2 से 3 मिनट के लिए और भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर।
और एक टीस्पून इसमें डालेंगे कसूरी मेथी, इसको भी मिला देंगे। तो यहाँ पर हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हमें इसमें ग्रेवी बनानी है तो हम इसमें डेढ़ से दो कप पानी डाल देंगे और हाई फ्लेम पर इसमें उबाल आने का वेट कर लेंगे। जब ग्रेवी में उबाल आ जाएगी उसके बाद हम इसमें कोफ्ते ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगी, जब आप इस ग्रेवी को सर्व करने जा रहे हो उसके 10-15 मिनट पहले ही आप इसमें कोफ्ते डालें। अगर आप पहले से रखकर घंटों के हिसाब से इसको छोड़ देंगे तो ये जो कोफ्ते हैं ये सारी ग्रेवी सोख लेते हैं। तो जब सर्व करने जा रहे हो उसके 10-15 मिनट पहले इसमें कोफ्ते डालिए, इसको पकाइए सात से आठ मिनट के लिए ढककर और उसके बाद आप इसको इंस्टेंट सर्व कर लीजिए। तो यहाँ पर ढककर मैंने इसको सात से आठ मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लिया था और हमारी Kofta Curry बनकर तैयार है। Soyabean Kofta Curry बनकर तैयार है। हरा धनिया थोड़ा सा ऊपर से गार्निश कर लेंगे और ये देखें एकदम परफेक्ट हमारे soyabean के कोफ्ते बनकर रेडी हैं। और जाते जाते मैं आपको दिखाना चाहूँगी ये कोफ्ते कितने सॉफ्ट बनते हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं। ज़रूर से आप इनको एक बार ट्राई करिएगा और अपनी वैल्यूएबल फीडबैक्स मुझको दीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करिए।